उत्तर भारत के राज्यों में बारिश का सिलसिला थम गया है। वहीं दिल्ली, उत्तर प्रदेश सहित कई अन्य राज्यों में सुबह और शाम के मौसम में हल्की ठंड होने शुरू हो चुकी है। दिल्ली में मौसम की बात करें तो न्यूनतम तापमान 18 डिग्री तो अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस बुधवार को रिकॉर्ड किया गया। हालाँकि दिवाली से पहले ही दिल्ली में प्रदूषण का स्तर बढ़ने लगा है। वहीं मौसम विभाग ने देश के दक्षिणी राज्यों में आने वाले दिनों में भारी बारिश की संभावना जताई है। इसके पीछे का कारण बंगाल की खाड़ी पर बना कम दबाव का क्षेत्र है। मौसम विभाग की माने तो बंगाल की खाड़ी पर बना कम दबाव का क्षेत्र इस हफ़्ते चक्रवात का रूप ले सकता है, जिसको देखते हुए पहले से ही अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक 48 घंटे में दक्षिण पूर्व और पूर्व मध्य के आसपास का कम दबाव के क्षेत्र प्रभावित हो सकता है। इसके बाद ये पश्चिम की ओर बढ़ेगा और 22 अक्टूबर की सुबह तक ये एक भयानक चक्रवात के रूप में बदल सकता है। आईएमडी के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा ने कहा है कि तूफ़ान तटीय क्षेत्रों में तबाही भी मचा सकता है। अलर्ट को देखते हुए उड़ीसा सरकार ने 23 से 25 अक्टूबर तक कर्मचारियों की छुट्टियाँ भी कैंसिल कर दी हैं। इसके अलावा सरकार ने तटीय जिलों में अलर्ट भी जारी किया है। इस चक्रवात का प्रभाव उत्तरी आंध्र प्रदेश से होते हुए तटीय उड़ीसा और गंगई पश्चिम बंगाल के कई जिलों में देखा जाएगा। वहीं इस चक्रवात का प्रभाव केवल तटीय इलाकों में ही नहीं होगा, उत्तरी राज्यों में भी इसका प्रभाव देखा जा सकता है। पहाड़ों पर अगले 24 घंटों के दौरान बर्फबारी जारी रहेगी। दिल्ली सहित पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान के तापमान में भी गिरावट दर्ज की जाएगी। Bureau report, market times TV.